पैसला हो या आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला हो इस बात को साबित कर देता है कि अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी पिछले दो साल से आम आदमी पार्टी के नेताओं और मंत्रियों का विच्छंट पिछले दो साल से चल रहा ये फरजी शराब घोटाले का इन्वेस्टिगेशन सिर्फ और सिर्फ भारतिय जनता पार्टी का एक शड्यंत्र है भारतिय जनता पार्टी आम आदमी पार्टी का दिल्ली सरकार का दिल्ली के लोगों का काम रोकने के लिए साज़िश रच रही है और इसी लिए उन्होंने दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री को एक फरजी केस में बिना किसी सुबूत के जेल में डार दिया राउज आवन्यू कोट ने जब अर्विंद केजरिवाल जी को जमानत दी थी तो बहुत स्पष्ट तौर पर कहा और एक बार नहीं बार बार कहा कि इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट के पास अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ कोई सुबूत नहीं है उन्होंने ये भी कहा कि E.D. इस केस में एक बायस के साथ एक्ट कर रही है ये कोट के शब्द हैं ये हमारे शब्द नहीं है आज राउज आवन्यू कोट के उस फैसले पर सुप्रीम कोट में भी मोहर लगा दी और अरविंद केजरिवाल जी को E.D. के मुकदमे में जमानत देती लेकिन भातिये जन्तापाटी को ये पता था उनको पता था कि राउज आवन्यू कोट से जमानत मिल गई है उनको पता था कि सुप्रीम कोट से भी जमानत मिल जाएगी इसलिए उन्होंने एक और शड्यंत्र रचा और सुप्रीम कोट में जिस दिन अरविंद केजरिवाल जी की जमानत का केस आना था उससे पिछले दिन अपने एक और राजनेतिक हत्यार C.B.I. से अरविंद केजरिवाल जी को गिरफतार करवा दिया क्यों किया गिरफतार C.B.I. से सिर्फ और सिर्फ इसलिए गिरफतार करवाया कि अगर E.D. के केस में जमानत मिल गई तो अरविंद केजरिवाल जी बहार आकर दस गुना स्पीड से दिनली के लोगों का काम करने लग चाहिए और भारतिय जन्ता पार्टी का शड्यांत रुकता नहीं है इसलिए C.B.I. के केस में रेस्ट किया मैं आज भारतिय जन्ता पार्टी को ये कहना चाहती है कि इस देश के एक के बाद एक हर न्यायाले ने आपके शड्यांत का परदा फाश किया एक के बाद एक नियायाले ने कहा है कि अर्विन केजरिवाल जी के खिलाफ सुबूत नहीं है और आज एक के बाद एक हर नियायाले अर्विन केजरिवाल जी को समानत दे रहा है मैं भार्तिय जंता पार्टी को ये कहना चाहूंगी कि अपना घमंड खतम करिए, अपना अहंकार खतम करिए और बाकी पार्टियों के खिलाफ, लोगतंत्र के खिलाफ शड्यंत्र रक्षना बंद करिए सत्य परेशान हो सकता है, लेकिन पराजित नहीं हो सकता अर्विंद केजरीवाल की ये जमानत आज पूरे देश के सामने ये सांफ कर देती है कि अर्विंद केजरीवाल सकते के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहें अब मैं चाहूंगी कि संदीप जी और सौरग जी अपनी बाद रहें आज माननी सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो पूरे देश के लिए एक एतिहासिक फैसला है कई फैसले ऐसे होते हैं जो देश के लिए एक दिशा निर्धारन का काम करती है आज जो फैसला आया है वो बड़ा इसपस्ट कर देती है कि जो तथा कथित शराब घोटाला भारती जनता पार्टी द्वारा जो रचित है वो पूरी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने उसको ध्वस्त कर देता सुप्रीम कोर्ट में जाने से पहले इस पर स्पेशल कोर्ट, PMLA स्पेशल कोर्ट का ओर्डर आया था उस ओर्डर को पढ़ने पर किसी भी व्यक्ति के मन में ये संदे नहीं रहेगा कि ये केस क्या है उस ओर्डर में तीन चार चीजें बड़ी स्पस लिखे हुई है पहला कि कोई पैसे का लेंदे नहीं हुआ है दूसरा पैसे की कहीं एक चवन्नी की बरामत नहीं हुए तीसरा अर्विन केजरिवाल जी का और पार्टी का दूर दूर से किसी चीज में कोई नाता ही नहीं है जब करप्शन ही नहीं है इस पे तो नाता का सवाल ही नहीं है और सबसे important चीज़ कि उसमें ED के intent को ये मार्क करने वाली बात है, court के order में ED के intent पे बड़ा question mark लगा है कि ED जो है बड़े एक malafide intent के साथ काम कर रही है, ये बहुत बड़ी बात है, जब कोई एक agency अपने खोटे नियत के साथ किसी पक्ष के साथ विभार करती है, तो वो बहुत गंभीर विशय हो जाता है, special court के बाद मुद्दा आज सुप्रीम कोट में आये, सुप्रीम कोट में एक बड़े प्रशन पर विचार किया जा रहा था, और बड़ा प्रशन क्या था, वो बड़ा प्रशन ये था कि क्या ये पूरे का पूरा अरेस्ट ही illegal है, तो court ने अपने तरीके से अध्यन करके इसको बड़े बेंच के पास भेजा है, जो भी होगा वो देश के लिए अच्छा ही होगा, दिशानिर्धारन होगा आगे, लेकिन court ने interim bail grant किया है अर्विन केजरिवाल जी को, अब आपको ये समझना होगा कि पीए मेले में जब सारे तक्ष और साक्षों को देखकर सभी सबूत ये जो दिये है, उसको exhaust करने के बाद ही ऐसे interim bail या bail दिये जाते हैं, तो मेरा ये submission है भारती जन्ता पार्टी से कि हर court में आपको मूँ की खानी पड़ रही है और ये case सिर्फ आपके द्वारा रचित एक सरकस है, तो इस सरकस को बंद करिए, देश का और जन्ता का और खास करके दिल्ली की जन्ता का समय व्यर्थ ना करें, नरेंद्र मोदी जी ने, अमिश्या जी ने और भारती जन्ता पार्टी ने, इस देश को एक ही चीज दिया है, हर व्यक्ति का, हर कारेकाल की एक देन होती है कि भही इसने क्या दिया, इसने क्या दिया, इसके कारेकाल में क्या मिला, तो भाजपा के मोदी जी और अमिश्या के कारेकाल में एक ही चीज मिला है उस देश को और वो है ये ताना शाही की ऐसी विवस्था जिसमें जिस राजनेतिक दल और राजनेता को ये सामने से हरा नहीं सकते या उनको उनका सामना नहीं कर सकते उनको गलब तरीके से फ्रॉडुलेंट तरीके से शडियंत्र करके जेल में डालना या उनको फसाना इसको बंद करना चाहिए देश का बहुत समय वेस्ट हो रहे है हमें नई राजनीती करनी है हमें देश को आगे लेकर जाना है हम सब मिलकर जब अच्छी राजनीती करेंगे तभी देश आगे बढ़ेगा मेरा ये फिर से रिक्वेस्ट है माननी प्रधानमंत्री जी से और अमिश्या जी से कि ये गंदी राजनीती से बाहर आईए और अच्छी राजनीती करेंगे मैं चाहूंगा कि शौरब जी भी थोड़ा सा इस पर अपनी बिच्वादा से आज जो सुप्रीम कोट की डबल बेंच जस्टिस संदीब खर्णा जस्टिस विपांकर दत्ता कि बेंच ने जो सुप्रीम कोट की छुटियों से पहले अपना ओर्डर रिजर्व किया उसको आज उनमे सुनाया उसके अंदर सुप्रीम कोट के सामने ये सवाल थे कि अगर एडी प्यमले एक्ट के अंदर अडर सेक्शन नाइंटीन अरेस्ट करती है सेक्शन फॉर्टीफई उसके इंदर की बात सूचता हो सेक्शन नाइनटीन के अंदर जब वह एक एजन्सकरती है तो उसका जो डिसीजन है वह सबजेक्टेव हैं अफसरों की व्याद पौपीनियन है तो अगर किसी कानून के अंदर बेल के प्रावधान इतने सक्थ हैं जितने सक्षन 45 में हैं तो उसमें अरेस्ट का थ्रेश्वोल्ड भी हाई होगा ऐसा नहीं हो सकता कि आप बात-बात पर अरेस्ट कर ले और फिर बेल ना दें तो अगर बेल सल नहीं किसी कानून तो उसमें अरेस्ट भी हँसान होती है और काणून में बेल मुश्किल हैं तो उसमें के अरेस्ट होने भी क्या कि लगा ले तो बेल के सिद्धान दिये हैं कि अगर बेल मिलना किसी कानून के अंदर कठिन है तो उसके अंदर अरेस्ट का थेश्षोल्ड भी हाई होना चाहिए सुप्रीम कोट ने नीड एन नेसेसिटी और बेल के बारे में कहा और सुप्रीम कोट ने दूसरी बात ये कही कि इस बामले में अर्विंद केजरिवाल जी करीब नपय जिन से जादा पहले ही जेल में रह च है ऐसे में मुख्यमंत्री रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं यह फैसला कोई कानून कोई कोट नहीं कर सकता है यह फैसला स्वें वहीं कर सकते हैं लहाजा इसके अंदर कोई कानूनी बंदिश नहीं है जो हमारे भारती जनता पार्टी के में तो कूद रहे थे इसाब वो उनके ओपर मुकदमा हो गया वो अर्जिट हो गए तो अर्विन केश्यवाल को इस्टीफा देना चाहिए तो हाइप कोट ने भी यही बात कहीं और अन्तता सुप्रीम कोट में यही बात कहीं कि वह मुख्यमंत्री रहेंगे या नहीं रहेंगे इसमें कोड कोई दखल नहीं कर सकता हूं यह बात आपके सामने रखी और मैं अपनी तरफ से उन सभी लोगों को बदाई देना चाहता हूं जो इस केंद्र सरकार के अत्याचार से पिछले कई सालों से लड़ रहे हैं और खास तोर पे पीमले के कारण उनके उपर अ देखिए मैं यह समस्ता हूं जुडीशरी भी आपके समाज का ही एक रिफ्लेक्शन होता है आज पूरे देश में इस बात की चर्चा है कि जिसको चाहे भारतिये जनता पार्टी की केंदर सरकार मुकदमों केंदर फसाती हैं मुकदमों में फसाने के बाद अपने राजनित प्रती दुण्द्भिओं को जेल में डाला जाता है जेल डालके उनके ओपर एक प्रेसर बनाया जाता है तो इदी भार्तिये जांता पार्टी के सामने सरेंडर कर दें। भार्तिये जétais के सात मिर जाए तो उनकी ऑपर वह मुकदमा कमजूर कर दिया है छापे इस तरह किसे करके भार्तिय जंता पार्टी में लाने की बावना से केंदर सरकार लगा रही तो कोट्स इस चीज को रिफ्लेट कर रहे हैं इसी शिंखला में हेमन सुराइन जी की बेर जो है हाई कोट से हुई अर्विंद केजिवाजी की बेर तो लोर कोट से ही हो गई थी आप देख सकते ह से इडी रातो रात भागी हाई कोट के जजज साहब ने बिना हाई कोट का फैसला आए यह इतियास में पहली बार हुआ है जिस जजज ने हाई कोट का फैसला ही नहीं पड़ा उसको यही नहीं मालूम कि लोर कोट ने किस बात पर बेंदी है लोर कोट में क्या दलीले मानी ह है क्या दलीले खारिज की है उस फैसले को विना देखे हाई कोट के जस्चिस साब ने जो है उसके अंदर रोक लगा दी थी तो वो भी जो मैसेज जो है मुझे लगता है पूरे समाज जुडिशरी में गया है और ये बात साफ है कि केंदर सरकारे क्विछ हंटिंग कर रही है लेकिन अभी सीम बाहर में आपाएंगे 17 जुलाई को लेकिए वो तो आतिशी चेहिदे में बताया उनकी देखिए बार बार पहले सुप्रिम कोट ने इंटरिम बेल दी पीम मेले में मिलती नहीं है उने मिली फिर लोर कोट में नियाए बिंदू जी ने उनको बेल दी अब देश की हाइस कोट ने उनको इंटरिम बेल दी आप इस बात को समझे जैसे ही नाय बिंदू जी ने अर्विंद केजरिवाल को इडी के मामले में बेल की थी यह बात के अंदर सरकार को समझ में आ गई जी कि अब गई भाई बहार निकलने वाले हैं इसलिए CBI जो है रातो दूरात अर्विंद केजरिवाल के आँ गई तयार के अंदर उनको अनने अर्ष्ट किया दो दिन के लिए फॉर्मेलिटी के लिए जो है तीन दिन की उनकी जो है इंटरोगेशन करी अब जो है यह कह दिया कि इनने CBI लिए इनको अर्श कर रखा है सिर्व इसलिए कि कहीं गलती से अर्विंद केज़िवाल जी की बेल सुप्रीम कोट में हो गई तो उनको उसके बाद भी जो है जेल में रखा जाए बट मैं यह मानता हूं पीसी एक्ट जो होता है प्रेविंशन और करॉप्शन एक्ट जो होता है वो मोटे तौर पिसी से गवर्ण होता है जिसके अंदर बेल इस मैटर ऑफ राइट इस सीवी आई की बेल के अंदर सीवी आई को साबित करना पड़ेगा कि इनको जेल में क्यों रखना है कि एड़ी और पी मेले के मामले में जो होता है उसको थाविट करना पड़ता है कि मैं बेकसूर हूं तो इसके अंदर जो बर्ड़न ऑफ रूफ है वो सीवी के उपर है और मुझे रखता है तो बहुत सारे जो एक्ट यूज है एक्टाइस केंदर उन सबको मैल मिल रखी है कि यह की बेल के अंदर जो है उनको बेल मिलेगी और अर्विन के जिवाल जी दिली के लोगों की सेवा करने वापिस जो है लॉटिंग